नमस्कार, स्वाइब आपकार न्यूज नाइटिक में बैबर इफिक्स अनाप लोग के साथ आए नसर डलते खास खबरों की होड़ों जिहां राजदारी जैपुर में ताले तोड़कर नकाब जनी की वार्डार तरकावाले गिरोग का पड़दा फाश किया है जैपुर शर्मिन फ्लाइट के ताले तोड़कर नकाब जनी की वार्डा करने वाले अंतराजी गिरोग का पड़दा फाश चार अभियोगतों को गिरफतार किया अधिवक्ता की चुराई गई विदेशी पिस्तल भी बरामद हुई जैपुर एहमदावाद के गौलियर की करीब दो दर्जन वार्दातों का भी कुलासा किया गया रात्री को राजसान सुफल अबार्टमेंट में बनी पार्क में नकाब का इस्तमाल करते हुए ताला तोड़कर पचास जारवे लाइसेंस विदेशी पिस्तल चुरा कर ले जाने का अभियोग संक्या 246 उन्ने स्थाना बनी पार्क में पंचीकरत हुआ था राजदानी जैपुर में नवर्ष की शुडवात हुई दूद के साथ एक जनवरी 2020 को नवर्ष के उपलक्ष में शिल्पी फांडेशन की अध्यक्ष शिल्पी अगरवाल और लालचंद यादव सच्चिव जैपुर जिला कॉंग्रिस कमीटे के सहयोग तत्वधान में देवी नगर स्थेट शिव सर्गिल पर दूद पिलाने का अईजन किया ग इसी स्लोगन के साथ सभी ने दूद पीकर सभी प्रिदेश वासियों को नवर्ष की शुपकाम नहीं थी इसाईजन के मौकी पर फाउंडेशन के अध्यक्ष शिल्पी अगरवाल, लालचंद यादव, शिव जोशी एडवोकेट, सुरेश मोहन जोशी, प्रेम डीगवाल, सरोज अगरवाल, मोना शर्मा, मदू शर्मा, सरीता विजय, महिंत्र विजय, मुकेश अगरवाल, नवर के शोर शर्मा, देव अवस्ती सहित, कई गडवाने लोग उपस्तित रहे, सिखो के दसवे गुरु, गुरु गोविन सिंग जी के जन्दिवस को हर्शुलास के साथ मनाया जा रहा है, जिसके चलते दौसा के गुरुद्वारे में, सिख समुदाई के द्वारा, गुरुद ने प्रसादी ग्रहन की, महिला हो दोरा सामुई गुरुप से भोजन बनाया गया, और लोगों को भी खिलाया गया, संगत के दोरा अरदास की गई, वे अटूट लंगर में प्रसाद ग्रहन किया गया, इस अवसर पर अनेक समदाई की लोग भी गुरुदार में पहुचकर अरदास की और लंगर में प्रसादी ग्रहन की, आजी सर क्या पर हो रहा है, सवालाक से एक लड़ाओं, तबे गोविन सिंग नाम कवाओं, आज हमारे दस्वी गुरु, गुरु गोविन सिंग जी का जनम दिन बनाया जा रहा है, जो कि गुरुद्वारा साहब के अंदर ख देखते रहें, यूस नाइटी नवश का